ग्यारह बजे भेंट नहीं, तीन बजे के बाद लेट नहीं, ये कहावत तो सरकारी अधिकारियों के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. जी हाँ, ये कहावत जो है 11 बजे भेंट लेट नहीं, तीन बजे के बाद भेंट नहीं, सरकारी बाबुओं के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है। तो वहीं Biometric लगने के बाद भी सरकारी कर्मचारियों का हाल कुछ ऐसा ही रह रहा है, जिसको देखते हुए biharsarkaar कड़े नियम बनाने जा रही है। जी हाँ, Biometric लगने के बाद भी बहुत सारे सरकारी कर्मचारी ऐसे हैं जो समय पे नहीं आते हैं। कहीं-कहीं तो ऐसे कुछ कर्मचारी हैं जो महीने में एक या दो दिन आते हैं, वो भी अपने अटेंडेंस को लगाते नहीं हैं। तो वहीं biharsarkaar ने ऐसे कर्मचारियों को लेकर सख्त नियम बनाने जा रहा है। biharsarkaar ने साफ तौर पे कहा है कि ऐसे कर्मचारी जो अपना अटेंडेंस नहीं बनवाते हैं, जो Biometric का फॉलो नहीं करते हैं, कई तरीके से सख्त कानून लगाने जा रही है। भले ही व्यवस्था में काफी हद तक बदलाव हुआ है, यह पूरी तरह दुरुस्त नहीं हो पाया है। अधिकारी से लेकर कर्मचारी तक ऑफिस समय से आएं और जाएं, इसके लिए सरकार ने Biometric हाजिरी की व्यवस्था की है। जी हाँ, इस व्यवस्था को लागू करने के बाद सचिवालय और उससे जुड़े अन्य कार्यालयों में Biometric हाजिरी की व्यवस्था कर दी गई। बावजूद अब भी समय का पालन करने वाले की तादाद बहुत कम है। जी हाँ, Biometric हाजिरी के कर्मचारियों की लेट लतीफ की पोल खोल दी है। सूत्रों के मुताबिक पहली बार बारीकी से आकलन किया गया। अक्टूबर में सचिवालय से जुड़े तेरह हजार से ज्यादा अधिक अधिकारियों और कर्मचारियों में मात्र पाँच सौ चौवालीस ही ऐसे थे जिन्होंने पूरे माह समय पर दफ्तर पहुंचकर हाजिरी लगाई थी। बाकी के कर्मी थोड़ा हो या ज्यादा हो पर विलंब से ही कार्यालय आए थे। भले ही वह रोजाना लेट ना हुए हो, पर अक्टूबर में किसी न किसी दिन उन्हें ऑफिस पहुंचने में जरूर विलंब हुआ है। समय से आने वाले कर्मियों को अब पुरस्कृत करने की योजना बनाई है। वहीं biharsarkaar ने सरकारी सेवकों के लिए एक जून से Biometric हाजिरी की व्यवस्था लागू की है, पर कोरोना की वजह से बीच में इसे रोकना पड़ा था। सितंबर में यह व्यवस्था फिर से लागू हुआ है। वहीं राज्य सरकार सख्ती से इसका पालन सुनिश्चित कराने में लगी है। जहां एक तरफ पाँच सौ से अधिक अधिकारी कर्मचारी ऐसे हैं जो पूरे पूरे महीने समय पर दफ्तर आते रहे। वहीं ऐसे कर्मचारी की भी संख्या कम नहीं है जो एक दिन में समय पर कभी भी हस्ताक्षर नहीं बना पाए हैं। जी हाँ, महीने में एक दिन भी समय पर हाजिरी नहीं बनाने उन्हें महंगा पड़ सकता है। ऐसे में 400 से अधिक कर्मियों की पहचान हो गई है और दंड के तौर पर उनकी छुट्टी में कटौती की जा सकती है। वहीं जो कर्मचारी समय पर आकर अपनी अटेंडेंस को बनाया है उन्हें पुरस्कार दिया जाएगा और जिन कर्मचारियों ने लेट लतीफ़ किया है, जिन्होंने अपनी अटेंडेंस नहीं बनाया है, उनके लिए दंड के तौर पर उनकी छुट्टियों में कटौती की जा सकती है। जहां Biometric के जरिए लोगों को पता चल रहा है कि अब कौन से लोग समय पे आ रहे हैं और समय से जा रहे हैं, वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हाजिरी नहीं बनाकर आए दिन छुट्टियों पे घूमते रहते हैं। उन सब की अब सख्त से सख्त कार्यवाही उन पे की जाएगी। इसी तरह के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।